मूर्ख संग न कीजिए, लोहा जली न तिराए, कदली सीप भुजंग मुख एक बूंद तिहि पाए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मूर्ख की संगति ना कीजिए। क्यों नहीं करना है मूर्ख की संगति? आपको पता होगा कि लोहा कभी भी जल के ऊपर तैरता नहीं है। इसी प्रकार स्वाति नक्षत्र की जो सबसे कीमती बूंदें होती हैं, वो बूंदें जैसे ही केले के पत्तों पर पड़ती हैं तो वहाँ पे कपूर बन जाता है। वो बूंदें जैसे ही सीप पर पड़ती हैं तो वहाँ पे मोती बन जाता है। लेकिन यदि वो बूंदें सांप के मुँह में पड़ जाएँ तो वहाँ पर विष बन जाता है। इसी प्रकार से इन्हीं विचारों के साथ मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Competition Community में। आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से याद रखनी है कि अपने दोस्तों से सावधान रहिए और ऐसे दोस्त चुनिए जिनसे आपको हमेशा कुछ बेहतर सीखने को मिल सके। चलिए हम हमारे पहले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। आज हम मध्य प्रदेश कला से संबंधित प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है हमारा, महेश्वर किस नदी के किनारे स्थित एक सुंदर शहर है? देखिए, हमने महेश्वर के बारे में ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली हैं, लेकिन फिर भी अगर हम महेश्वर की बात करें तो किस नदी के किनारे स्थित है? गंगा, नर्मदा, ताप्ती और माही। देखिए, तापी का मतलब ताप्ती भी है। तो नर्मदा नदी के किनारे महेश्वर एक बहुत ही ज़्यादा सुंदर शहर है। इसका निर्माण, इसे राजधानी बनाया गया था अहिल्याबाई जी के द्वारा और इन्होंने ही इसका जीर्णोद्धार भी किया था। तो इसका सही आंसर होगा नर्मदा नदी, option number B. Bharat Bhavan के वास्तुकार कौन है? ये आपको भारत भवन दिखाई दे रहा है, जो कि क्या है, भारत का एकमात्र कला संग्रहालय के रूप में हमें दिखाई देता है। चार्ल्स कोरिया, गियर्सन, मैकफरसन और फजील खान। देखिए, जब भारत भवन के वास्तुकार की बात करती है तो भारत भवन के वास्तुकार रहे हैं चार्ल्स कोरिया। इस कारण से हमारा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में के बीच में क्या समानता है? बधाई, सायरा, जवारा और खलासा, ये सबसे ज्यादा क्या समानता रखते हैं, ये क्या है? सभी मध्य प्रदेश में उगाई जाने वाली फसलों के नाम हैं। ये सभी नृत्य के रूप हैं जो मध्य प्रदेश में किए जाते हैं। ये सभी भोजन के प्रकार हैं जो मध्य प्रदेश में आम हैं। ये सभी मध्य प्रदेश में मनाए जाने वाले त्योहारों के नाम हैं। देखिए, जैसे ही हम बात करते हैं कि ये क्या है, तो ये सभी मध्य प्रदेश में किए जाने वाले नृत्य हैं। कैसे याद रखना है, कंफ्यूजन क्यों नहीं होगा? देखिए, जो ये हमारा है जवारा या जावरा, जावरा जो नृत्य है या जवारा जो नृत्य है, ये कब किया जाता है? जब नवरात्रि का समय होता है और नवरात्रि के समय में जब माता निकलती हैं तो उस समय में जवारा निकाला जाता है, तो उस समय भी नृत्य किया जाता है। तो जवारा नृत्य आपको याद रहेगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ये सभी नृत्य हैं। ये दिखाई दे रहा है, ये जवारा नृत्य है। ये देखिए, सर पे जो लड़कियां हैं ये जवारा रखकर नृत्य कर रही हैं, तो इसे ही जवारा नृत्य कहा जाता है।
निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर सिंहस्थ कुंभ का आयोजन किया जाता है? आपसे पूछ रहा है कि कौन सी ऐसी नदी है जिसके किनारे सिंहस्थ कुंभ का आयोजन होता है? तो कुंभ बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन सभी कुंभों में सबसे स्पेशल जो कुंभ है वो उज्जैन में होता है, जिसे अकेले सिंहस्थ के नाम से जाना जाता है। तो चंबल, शिप्रा, नर्मदा और पार्वती। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। इस कारण से यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा शिप्रा नदी, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तीर्थ शहर अमरकंटक निम्न में से किस जिले में स्थित है? आपको ये बताना है कि अमरकंटक, जिसे तीर्थ शहर भी कहा जाता है, तीर्थ नगर भी कहा जाता है, वह किस जिले में स्थित है? अच्छा, अमरकंटक की ये जो स्थान है ना, ये बहुत ज़्यादा फेमस है, ये मूर्ति बहुत ज़्यादा फेमस है जो कि अमरकंटक में स्थित है। बात कर लेते हैं किस जिले में है अशोकनगर, अनूपपुर, खंडवा और शिवपुरी। देखिए, अमरकंटक जो है वह अनूपपुर जिले में स्थित है और इसी अमरकंटक की पुष्पराजगढ़ की तहसील में ही नर्मदा नदी का उद्गम होता है। निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी मध्य प्रदेश की मूल बोली नहीं है? आपसे पूछ रहा है मूल बोली नहीं है। ये जो दिखाई दे रहा है ना, ये मालवी है, मालवी, मैथिली, बुंदेली और निमाड़ी। देखो, जैसे ही हम बात कर रहे हैं बुंदेली की, तो बुंदेली आपको पता है बुंदेलखंड में बोली जाती है, मालवी मालवा वाले क्षेत्र में बोली जाती है और निमाड़ी जो है वो खंडवा, खरगोन, बड़वानी वाले क्षेत्र में बोली जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैथिली मध्य प्रदेश में नहीं बोली जाती और यह मूल बोली नहीं है, अर्थात option number B. Next question, Madhya Pradesh में किस अवसर पर बबूलिया गीत गाए जाते हैं? बसंत पंचमी के बसंत पंचमी के अवसर पर, शिवरात्रि के अवसर पर और मकर संक्रांति के अवसर पर। तो बबूलिया गीत की जब हम बात करते हैं तो ये एक प्रकार के देवी गीत होते हैं, ये आप देख सकते हैं। बबूलिया गीत किससे संबंधित में? तो माँ नर्मदा के संबंध में। इस प्रकार के ये देवी गीत होते हैं, तो ये गीत जो है वो सभी अवसरों पर गाए जाते हैं, तो इसका सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में हरदौल की मनौती नामक लोकगीत जुड़ा हुआ है या किस क्षेत्र में गाया जाता है? मालवा, उज्जैन, बुंदेलखंड और डिंडौरी। देखिए, इसका सही आंसर होगा बुंदेलखंड। अब हरदौल की मनौती क्या है, ये आपको महाराज हरदौल दिखाई दे रहे होंगे। तो हरदौल की मनौती किससे संबंधित है? बुंदेला राजा रहे राजा वीर सिंह देव के पुत्र जुझार सिंह, और जुझार सिंह के छोटे भाई रहे हरदौल। तो क्या हुआ, जुझार सिंह जो थे एक बहुत ही शक्की राजा थे और इनके जो छोटे भाई हरदौल थे वे बहुत ही ज़्यादा सीधे साधे और अपने भाई और भाभी से बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे।
एक बार जुझार सिंह को संदेह हो गया हरदौल और उसकी पत्नी के मध्य संबंधों को लेके, लेकिन इनका संबंध जो था बिल्कुल माँ बेटे की तरह संबंध था हरदौल का और जुझार सिंह की पत्नी का। लेकिन जुझार सिंह के मन में तो शक बैठ गया, उसने शक ही शक में अपने भाई को जहर दे के मरवा डाला। और जो हरदौल जी हैं इन्हें पता चल गया था कि उनके ये खाने में जहर है, इसके बाद भी इन्होंने ये जानते हुए भी उस खाने को खा लिया। तो इतने महान रहे राजा हरदौल। हरदौल की हम बात करते हैं तो इतना सब कुछ होने के बाद में जुझार सिंह की जो छोटी बहन थी वो आई अपनी बहन का रिश्ता तय करने के बाद कि मामा मेरी बेटी की शादी है, इसमें ज़रूर आना आप करके, ऐसा वैसा बात करने आई। तो जुझार सिंह ने सीधे उसको भगा दिया कि नहीं भाई हमसे नहीं हो पाएगा, हम नहीं आएंगे। तो कहते हैं कि जो हरदौल है, हरदौल ने अपनी समाधि से हरदौल ने अपनी समाधि से मरने के बाद इतना अच्छा, इतना विशाल मामेरा भेजा कि आज भी बुंदेलखंड में वैसा मामेरा कहीं नहीं गया है। मामेरा का मतलब होता है कि मामा की तरफ से लड़के के लिए बहुत सारी चीज़ें भेजी जाती हैं, तो वो सारी चीज़ें हरदौल ने मरने के बाद भी भेजी। तो इस कारण से पूरे बुंदेलखंड में आज भी हरदौल की मनौती गाई जाती है। तो इसका सही आंसर होगा option number C. Next question में चलते हैं। 1981 में मध्य प्रदेश में ध्रुपद केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? उज्जैन, इंदौर, कटनी, भोपाल। देखिए जब भी हम बात करते हैं ध्रुपद केंद्र की, तो ध्रुपद केंद्र जो है वह भोपाल जिले में आयोजित किया गया था। ये ध्रुपद केंद्र से आपको एक और चीज याद हो रही होगी, ध्रुपद संगीत। और ध्रुपद संगीत के संरक्षक कहे जाते हैं राजा मानसिंह। और मानसिंह का संबंध है किस वंश से? तो तोमर वंश से संबंधित है। इसके अलावा ध्रुपद संगीत के एक और कलाकार जो कि रहे हैं तानसेन के साथ में ही जो रहे थे, जिनका नाम था बैजू बावरा, वो भी ध्रुपद संगीत गाया करते थे, बावरा। तो इसका सही आंसर होगा भोपाल। ध्रुपद केंद्र की स्थापना भोपाल जिले में की गई है, ऑप्शन नंबर डी। काठी किस स्थान का लोक नृत्य है? मालवा, बघेलखंड, बुंदेलखंड और निमाड़। देखिए काठी नृत्य में क्या किया जाता है, एक ढोलक ली जाती है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा डमरू ढोलक जैसा, और इससे नृत्य किया जाता है। यह नृत्य जो है यह मुख्यतः किया जाता है निमाड़ वाले क्षेत्र में, जो कि खंडवा, खरगोन और बड़वानी वाला क्षेत्र माना जाता है। ये आप इमेज में आराम से देख सकते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलेंगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से भगवान महादेव का कौन सा ज्योतिर्लिंग उज्जैन मध्य प्रदेश में स्थित है? त्र्यंबकेश्वर, महाकालेश्वर, भीमाशंकर और ओमकारेश्वर। देखिए महाकालेश्वर है, बहुत इजी है, महाकालेश्वर इसका सही आंसर होगा। ये आपको महाकालेश्वर के दर्शन भी हो गए आज क्लास में। ये है ओमकारेश्वर जो कि खंडवा जिले के अंतर्गत स्थित है।
अच्छा, एक बात और याद रखना है, महाकालेश्वर मंदिर जो है, ये वाला जो महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग है, ये दक्षिण मुखी है और इसे इल्तुतमिश ने लूटा भी था। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित है? खजुराहो, सोमनाथ, श्रीनाथ जी और त्र्यंबकेश्वर। देखिए, जब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में स्थित मंदिरों की, तो खजुराहो के मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित सबसे महत्वपूर्ण मंदिर हो जाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा खजुराहो, ऑप्शन नंबर ए। अब आप बोलेंगे मैम ये कौन सा मंदिर है? ये मंदिर है त्र्यंबकेश्वर मंदिर, जो कि महाराष्ट्र में स्थित है और बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध मंदिर है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, खजुराहो। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य क्या है? माच, राई, मटकी और सुआ। देखिए, हमने कल इस क्वेश्चन को कवर किया था ऑलरेडी कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो है राजकीय नृत्य और राजकीय नाट्य कौन-कौन सा है। तो इसका सही होगा rai nritya, ऑप्शन नंबर बी। अब rai nritya कैसे, ये लहंगा पहन के महिलाओं के द्वारा किया जाता है। इसमें मुख्य नर्तकी को बेड़नी भी कहा जाता है। प्रसिद्ध सास बहू मंदिर किस शहर में स्थापित है? ये आपको दिखाई दे रहा है सास बहू मंदिर, इसके अंदर भगवान सहस्त्र बाहु की मूर्ति स्थित है। यह मंदिर इंदौर, भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा सास बहू मंदिर ग्वालियर जिले के अंतर्गत स्थित है, ऑप्शन नंबर डी। हम पर्यटन में इसको ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। चंदेरी किस लिए प्रसिद्ध है? साड़ी उत्पादन, कालीन उत्पादन, सूती वस्त्र और लौह इस्पात। चंदेरी की जब हम बात करते हैं, तो चंदेरी के महल आपको दिख रहे होंगे, बहुत ही ज्यादा सुंदर महल है और फिल्म वगैरह की शूटिंग में इन महलों का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा चंदेरी जो क्षेत्र है ये साड़ी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। चंदेरी की साड़ी बहुत ज़्यादा फेमस है, यह अशोकनगर जिले के अंतर्गत आता है। नागा जी का मेला किस जिले में लगता है? भिंड, मुरैना, गुना और रीवा। देखिए, हम जब नागा जी के मेले की बात करते हैं तो जो नागा जी का मेला है ना, यह मुरैना जिले के अंतर्गत लगता है, क्योंकि नागा जी का संबंध मुरैना जिले से ही था। तो ऑप्शन नंबर बी, ये आपको मेला दिखाई दे रहा है। आमिर खां समारोह मनाया जाता है भोपाल में, इंदौर में, ग्वालियर में और धार में। आमिर खां कौन रहे हैं? तो ये उस्ताद आमिर खां की बात हो रही है। तो उस्ताद आमिर खां का जो समारोह है वह मनाया जाता है इंदौर जिले के अंतर्गत। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इंदौर जिला। डोल ग्यारस निमाड़ अंचल में मनाया जाता है। यह पर्व किस देवता की पूजा से संबंधित है? ये हमने फोटो लगा के रखी है। डोल ग्यारस की शुभकामनाएं, भगवान कृष्ण की फोटो यहाँ पे दिखाई दे रही है, बाल कृष्ण की। तो इसका सही आंसर है भगवान कृष्ण। अब देखते हैं ऑप्शन, भगवान राम, भगवान शिव, भगवान कृष्ण, भगवान पशुपालक। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भगवान कृष्ण।
पीताम्बरा शक्तिपीठ किस जिले में स्थित है? ग्वालियर, गुना, सतना और दतिया। देखिए पीताम्बरा माता का जो शक्तिपीठ है ना, यह शक्तिपीठ दतिया जिले के अंतर्गत आता है। इस कारण से यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये पीताम्बरा माता का मंदिर है, आप इसको देख सकते हैं आराम से। ये पीताम्बरा माता की मूर्ति दिखाई दे रही है हमें और इसका पूजन होता है। पीर बुधान का मेला कहाँ लगता है? ग्वालियर, रतलाम, सतना और दतिया। देखिए पीर बुधान की हम बात करते हैं तो पीर बुधान का मेला भी हमें दतिया जिले के अंतर्गत दिखाई देता है, अर्थात यहाँ पर भी हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। मध्य प्रदेश राज्य की आधिकारिक भाषा क्या है? मध्य प्रदेश राज्य की आधिकारिक भाषा का मतलब ये है, आप सभी को पता होगा कि भारत के राज्य निर्माण के समय में हर एक राज्य को भाषा के आधार पर गठित किया गया है। जैसे कि महाराष्ट्र में मराठी भाषा बोली जाती है, वैसे ही मध्य प्रदेश की आधिकारिक भाषा हिंदी है। छत्तीसगढ़ की छत्तीसगढ़ी है, लेकिन मध्य प्रदेश की हिंदी है आधिकारिक भाषा, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है, उनमें से दो मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? अब आपसे पूछ रहा है कौन से जिले में स्थित है। भोपाल, इंदौर, उज्जैन, होशंगाबाद, ओमकारेश्वर, इंदौर, उज्जैन और ओमकारेश्वर। सीधा सा आंसर है उज्जैन में महाकालेश्वर है और ओमकारेश्वर में ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग या फिर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग है। ओमकारेश्वर अर्थात खंडवा की स्थापना राजा मुचुकुंद के द्वारा की गई, इनका संबंध भगवान कृष्ण से है। इसके अलावा हम देख चुके हैं। ठीक है, सोनगिरी किसके लिए प्रसिद्ध है? हिंदू मंदिर, बौद्ध स्तूप, मस्जिद और जैन मंदिर। देखिए सोनगिरी जो पूरा जैन तीर्थ स्थल है, इस कारण से ये बहुत सारे जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, तो इसका सही आंसर होगा हमारा option number D. Kalidas Akademi Khalistan में स्थित है, उमरिया, ग्वालियर, इंदौर और उज्जैन। देखिए कालिदास के संबंध में हमने ऑलरेडी बात की है कि कालिदास का जो संबंध है वह उज्जैन जिले से है और इन्होंने उज्जैन के बारे में अपनी रचनाओं में वर्णन भी किया है। इस कारण से इसका सही आंसर होगा उज्जैन जिला। और कालिदास समारोह कहाँ मनाया जाता है तो वह भी उज्जैन में मनाया जाता है। इस कारण से ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये फोटो में आप देख सकते हैं कालिदास अकादमी की यह फोटो है जो कि उस समय में बनाई गई थी। मध्य प्रदेश का छिंदवाड़ा जिला इनमें से किस मेले के लिए प्रसिद्ध है? कुंभ मेला, गोटमार मेला, कार्तिक मेला और कदम्ब मेला। देखिए जो छिंदवाड़ा का मेला है एक जो कि बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, वह मेला है गोटमार मेला। इस मेले में होता क्या है आपको थोड़ी सी बात समझाते हैं। यह है गोटमार का मेला, आपको दिख रहा होगा। इस मेले में एक्चुअल में क्या हुआ था, कुछ समय पूर्व, कुछ समय पहले एक युगल रहा करते थे, मतलब एक लड़का लड़की थे, जोड़ा था एक। तो लड़का क्या था, लड़की से बेहद प्रेम करता था। तो लड़के ने लड़की को भगा के लेके आया। अब क्या था, ये नदी बह रही है, आप देख सकते हैं। तो नदी के एक तरफ में, एक तरफ में दूसरे गांव के लोग और दूसरे तरफ में दूसरे गांव के लोग रहा करते थे। तो दो अलग-अलग गांव के लोग और उनके बीच में से नदी। लड़का जो था इस तरफ के गांव का था, लड़की इस तरफ के गांव की थी। लड़के ने जब लड़की को भगाया तो गांव वालों के बीच में युद्ध छिड़ गया। अब कहानी ऐसी आई कि गांव वालों ने एक दूसरे को पत्थर बरसाना शुरू कर दिए एक दूसरे के ऊपर, और लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। इस लड़ाई के चलते में हम देखते हैं कि लड़का लड़की दोनों की मृत्यु हो गई, दोनों खत्म हो गए लहूलुहान होकर। जब ये सिचुएशन हो चुकी थी तो इसके बाद क्या होता है, लोगों को समझ में आता है कि उन्होंने लड़का लड़की जो थे दोनों अपने प्राण, अपने प्रेम के लिए इन्होंने कितना बड़ा बलिदान दिया, अपने पूरे प्राण त्याग दिए। तो इस कारण से गांव के लोगों ने उनकी स्मृति में इस मेले का निश्चय किया, इस मेले को स्टार्ट किया। और इस मेले में क्या किया जाता है, नदी के एकदम बीचों बीच, ये नदी कौन सी है, एक बात आपके दिमाग में और आ रही होगी, तो ये नदी है जामनेर नदी। तो जामनेर नदी के बीचों बीच में एक चंडी लगाई जाती है, पलास के पेड़ से या किसी दूसरे पेड़ से एक डंडा लगाया जाता है, उसे चंडी माना जाता है। चंडी मतलब माता का मतलब होता है, तो चंडी माना जाता है और उसके ऊपर लाल रंग का ध्वज लगाया जाता है, लाल रंग का कपड़ा बांधा जाता है। अब शर्त ये होती है कि एक तरफ का जो गांव है उस गांव के लोग, एक तरफ का जो गांव है इस तरफ के गांव के लोग और दूसरे तरफ का जो गांव है वो इस तरफ के गांव के लोग, दोनों एक साथ पत्थर मारते हैं उस चंडी पर। अब ये जो चंडी है ये जिसके पत्थर से गिर जाए वो गांव जीत जाएगा, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि अगर पत्थर चंडी पे मारेंगे तो क्या आजू-बाजू वाले लोगों को नहीं लगेगा? लगेगा ना, सीधी सी बात है। लेकिन प्रशासन की अनुमति से यह मेला चलाया जाता है, प्रशासन यहाँ पर पूरा देखरेख करती है और यहाँ पे बहुत सारे लोगों को चोट भी लग जाती है, बहुत सारे लोग लहूलुहान भी हो जाते हैं। इसके अलावा जो गांव जीतता है तब वो गांव इस चंडी को निकालकर माता के मंदिर में लेके जाता है और वहां ले जाके समर्पित करता है। और कुछ किंवदंतियां हमें ये भी मिलती हैं कि जो गांव जीतता है उस गांव का जो भी लड़का इसको पहली बार में जो पत्थर मारा होता है जिससे ये चंडी गिरती है नीचे, उस लड़के को अनुमति होती है कि वो दूसरे गांव की किसी भी लड़की से विवाह कर सकता है यदि लड़की राजी है तो। ऐसी किंवदंतियां भी हमें मिलती हैं इस गोटमार के मेले को लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंहस्थ कुंभ प्रत्येक खालिस्तान वर्षों में आयोजित होता है, 10, 11, 9 और 12। हमने पढ़ा है कि कुंभ मेले का आयोजन 12 वर्ष में होता है, अर्थात हीरा भूमिया मेला निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? देवास, धार, ग्वालियर और इसके साथ में बालाघाट। जैसे ही हम बात करते हैं हीरा भूमिया मेले की, तो यह मेला ग्वालियर जिले में आयोजित किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा कि हीरा भूमिया का मेला ग्वालियर जिले में आयोजित होता है।
मोरते किस क्षेत्र की लोक चित्रकला है? मोरते का क्या मतलब है? देखिए, जैसे कि जिरौती हमें दिखाई देती है लोक चित्रकला, वैसे ही मोरते भी एक प्रकार की लोक चित्रकला है। ये आपको दिखाई दे रही होगी, ये मोरते है। अब बात कर लेते हैं कि किस क्षेत्र में बनाई जाती है। बघेलखंड, बुंदेलखंड, मालवा और इसके हाथ में निमाड़। तो ये बनाई जाती है बुंदेलखंड में। बुंदेलखंड मतलब वही टीकमगढ़ छतरपुर वाला क्षेत्र। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। बसदेवा लोक गायन किस क्षेत्र में गाया जाता है? बघेलखंड, बुंदेलखंड, बालाघाट और निमाड़। बसदेवा की जब हम बात करते हैं तो बसदेवा लोक गायन बघेलखंड के क्षेत्र में गाया जाता है। ये आप एक व्यक्ति को देख सकते हैं जो बसदेवा गायन गा रहे होते हैं। तो इसका सही आंसर है Baghelkhand, option number A. Madhya Pradesh में संजा गीत, बसदेवा और भोपा एवं कलगी तुर्रा किस प्रकार के क्या है ये? लोक नृत्य, लोक गायन, शास्त्रीय नृत्य और स्थानीय चित्रण। जब भी हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में लोक गायन की तो उसका आंसर होगा लोक गायन। क्यों? अब भी हमने दो मिनट पहले देखा कि बसदेवा भी लोक गायन है, संजा गीत भी लोक गायन है, भोपा भी और कलगी तुर्रा भी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोक गायन। इस प्रकार से हमने मध्य प्रदेश से संबंधित लोक संस्कृति एवं कला के सभी एमसीक्यू को कवर कर लिया। आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही है हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। इसके अलावा यदि आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप बिल्कुल हमसे कमेंट में उस कंफ्यूजन को पूछ सकते हैं। Thank you so much. Please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अगली नेक्स्ट वीडियो हमारी मिल पाए।